Hello दोस्तों सवागत आपका हमारे चैनल पर आज हम आपके लिए लेकर आइन हैं रेस्टोरेंट में बनने वाला पंजाबी चिकन मसाला रेसीबी दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को प्रेश करना नहीं भूलें और वीडियो को जो है पूरा एंड तक जुरूर देखें तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं इस रेशिपी को बनाने के लिए हमने जो है वन केजी चीकन लिया है और इसको मैंने जो है अच्छे से धो करके रख लिया है और यहाँ पर हमने लहुसन लिया है दस गराम के लगबग इसको मैंने बारीक बारीक जो है चोप कर लिया है और हमने यहाँ पर दो टमाटर लिया ह इसके लिए इनको भी हमने जो है चोप कर लिया है और तीन से चार हमने हरी मिर्च ली है इनको भी चोप कर लेना है और हमने अधरक लिया है यहाँ पर दस ग्राम के लगबग इसको भी हमने बारीक बारीक जो है चोप कर लिया है और तीन प्याज लिये हैं हमने इनको भी हमने बारीक चोप कर लिया है और इसमें डालने के लिए 100 गराम हमने दही का यूज किया है दही हमारा एकदम से खट्टा नहीं होना चाहिए और इस दही में हम मिला देंगे एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर एक चम्मच हल्दी पाउडर और एक चम्मच हमने लिया है धनिया पाउडर और एक चम्मच हमने लिया है यहाँ पर गरम मसाला और एक चम्मच हमने लिया है चिकन मसाला अब हम इनको जो है अच्छे से मीक्स कर देंगे हमने कडाही को जो है गैस पर रख लिया है गरम होने के लिए इसमें हम तीन बड़े चमच के लगभग तेल डाल देंगे और इसमें हम घी का यूज भी करेंगे दो बड़े चमच हमने इसमें घी डाल देना है क्योंकि हम पंजाबी स्टाइल में चिकन बनाने जा रहे हैं तो इसमें घी का यूज जरूर होना चाहिए और इसमें डालने के लिए हमने कुछ खड़े मसाले लिए हैं जैसा की दाल चीनी, बड़ी इलाइची, लॉंग और ये जीरा, और काली मिरच और दो हमने यहां पर लिए हैं तेज पत्ता तो हमारा घी और तेल गरम हो चुका है अब हम इसमें खड़े मसालों को डाल देंगे यह हमने इसमें डाल चीनी डाल दी और यह हमने इसमें डाल दिया तेज पत्ता और यह काली मिरच और लॉंग और जीरे को हमने एक साथ ही इसमें डाल दिया है और बड़ी इलाईची को हम करश करके डालेंगे यानि कि इसको तोड़ करके डालेंगे यह हमने इसमें बड़ी इलाईची को डाल दिया है इसको हम अच्छे से चटकने देते हैं खड़े मसाले हमारे चटक चुके हैं अब हम इसमें डाल देंगे प्याज प्याज को हम जैदा नहीं भूनेंगे इसको इसका कलर सुनेरा होने तक ही इसको हम इसमें पकाएंगे यह देखिए इसके बाद हम इसमें डाल देंगे अदरक जो हमने चौप किया हुआ है और यह डाल देंगे हम लहुसन तीन से चार मिन्ट इनको हम अच्छे से पकाएंगे तीन से चार मिन्ट के बाद हम इसमें डाल देंगे हरी मिर्च जो हमने चौप की हुई है देखे मसाला हमारा जो है यह बून कर बिल्कुल तयार है अब हम इसमें चीकन को डाल देंगे यह हमने इसमें चीकन को भी डाल दिया है इसको हम 10 से 15 मिन्ट अच्छे से इसके अंदर पकाएंगे और हमारा जो चीकन है वह खड़े मसालों के साथ बून कर तयार है अब हम इसमें एक चमप जो है नमक डाल देंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे और एक चमप जो हम डालेंगे इसमें लाल कस्मीरी मिर्च इन सभी समान को मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे जो हमने दही में मसाले को मिलाया हुआ है और अब हम इसको इसमें मिला देंगे इसको अच्छे से मिलाने के बाद इसको हम जो है पांच से दस मिनट अच्छे से पकाएंगे मसालो को अच्छे से मिलाने के बाद इसको हम डक्कन लगा करके दस से पंदरा मिनट अच्छे से पकाएंगे और ये देखिए पांस से दस मिन्ट के बाद आप इसको ढकन हटा करके इस तरह से चलाते रहें ताकि हमारा पंजाबी चीकन नीचे ने लगे और अब हम इसमें डाल देंगे ट्रमाटर और इनको अच्छे से मिला करके हम इनको खूब करके पकाएंगे और थोड़ा सा हम डाल देंगे इसमें पानी इसको अच्छे से मिक्स करके हम इसको दोबारा से डक्कन लगा देंगे इसको हम आठ से दस मिन्ट और पकने देंगे यह देखे आठ से दस मिन्ट बाद हमारा पंजाबी चिकन मसाला बनकर तयार है एक चमच हम डाल देंगे इसमें गरम मसाला और थोड़ी सी हम हरे धनिये की पत्तियां लेंगे यहाँ पर इसको गार्निस करने के लिए और यह देखे हमारा पंजाबी चिकन मसाला बनकर बिलकुल तयार है तो दोस्तो यह रेसिपी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं वीडियो को लाइक करें शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए